नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को बारी बारी से। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के latest news की जानकारी मिलती रहे। PM Modi 29 दिसंबर को करेंगे डीएफसी ट्रैक का उद्घाटन, ट्रेनों की लेट लतीफी से मिलेगी निजात। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी 29 दिसंबर 2020 को सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर यानी ईडीएफसी के new Bhaupur new Khurja section का उद्घाटन करेंगे। इस आयोजन के दौरान प्रधानमंत्री प्रयागराज में ईडीएफसी के परिचालन नियंत्रण केंद्र यानी ओसीसी का भी उद्घाटन करेंगे। इस अवसर पर उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल भी उपस्थित रहेंगे। ईडीएफसी का तीन सौ इक्यावन किलोमीटर लंबा new Bhaupur new Khurja section Uttar Pradesh में स्थित है और इसे 5750 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। यह सेक्शन स्थानीय उद्योग जैसे एल्यूमिनियम उद्योग, डेयरी, कपड़ा उत्पादन, ब्लॉक प्रिंटिंग, कांच के सामान के उद्योग, पाटरी, हींग उत्पादन और ताले और हार्डवेयर के लिए नए अवसर खोलेगा। यह सेक्शन मौजूदा कानपुर दिल्ली मुख्य लाइन से भी भीड़ भाड़ कम कर देगा और भारतीय रेलवे को तेज ट्रेनें चलाने में सक्षम करेगा। किसान आंदोलन का बत्तीसवां दिन, आखिर किसानों ने स्वीकारा सरकार का प्रस्ताव। जी हां, आपको बता दें कि कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन का आज बत्तीसवां दिन है। कड़ाके की सर्दी और गिरते पारे के साथ साथ कोरोना के खतरों के बीच 26 नवंबर से बड़ी तादाद में किसान दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर डटे हुए हैं, लेकिन किसान और सरकार के बीच अब तक इस मसले पर कोई सहमति नहीं बन पाई है। बड़ी तादाद में प्रदर्शनकारी किसान सिंघू, टिकरी, पलवल, गाजीपुर सहित कई बॉर्डर पर डटे हुए हैं। इस आंदोलन की वजह से दिल्ली की कई सीमाएं सील हैं। इसी बीच अच्छी खबर यह है कि एक बार फिर किसान संगठनों और सरकार के बीच 29 दिसंबर को सुबह 11 बजे अगले दौर की बातचीत हो सकती है, जिसमें कुछ हल निकलने की उम्मीद है। स्वराज इंडिया के अध्यक्ष योगेंद्र यादव ने कहा कि हम संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से सभी संगठनों से बातचीत कर ये प्रस्ताव रख रहे हैं कि किसान संगठनों के प्रतिनिधियों और भारत सरकार के बीच अगली बैठक 29 दिसंबर 2020 को सुबह 11 बजे आयोजित की जाए। वहीं गृह मंत्री amit shah ने शनिवार को एक बार फिर अपनी अपील दोहराई। उन्होंने आंदोलनकारी किसानों से उनकी चिंताओं को सुलझाने के लिए सरकार के साथ बातचीत करने का अनुरोध किया।
उत्तर प्रदेश में वाहनों पर जाति धर्म से जुड़े स्टिकर लगवाने वाले हो जाए सावधान, वरना हो सकता है आपका तगड़ा नुकसान। जी हां, आपको बता दें कि अगर आप भी अपने वाहन पर जाति धर्म से जुड़े स्टिकर लगवाने का शौक रखते हैं या लगवा रखा है तो आप सावधान हो जाइए। प्रधानमंत्री कार्यालय ने मसले पर संज्ञान लिया है। क्षेत्रीय परिवहन कार्यालयों आरटीओ को एक आदेश भेजा गया है जिसमें आपका तगड़ा नुकसान हो सकता है। दरअसल उत्तर प्रदेश में अब दोपहिया और चौपहिया वाहनों की नंबर प्लेट और विंड स्क्रीन पर अपनी जाति की पहचान के तौर पर कोई स्टिकर नहीं लगाया जा सकेगा और अगर कोई ऐसे करते पाया गया तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। पिछले कुछ सालों में यहाँ अपने वाहनों के विंड स्क्रीन और नंबर प्लेट पर यादव, जाट, गुर्जर, ब्राह्मण, पंडित, क्षत्रिय, लोधी और मौर्य जैसे जातिगत नामों को लिखने के फैशन का बोलबाला देखने को मिला है। ऐसा अक्सर लोग किसी पार्टी के पक्ष में या उसके आधार पर करते हैं। अतिरिक्त परिवहन आयुक्त मुकेश चंद द्वारा सभी क्षेत्रीय परिवहन कार्यालयों यानी आरटीओ को भेजे गए एक आदेश में ऐसे स्टिकर लगे वाहनों को जब्त किए जाने की बात कही गई है। आईसीसी ने दशक की सबसे दमदार ओडीआई टीम का किया ऐलान, कोहली नहीं धोनी बने कप्तान। जी हां, आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने साल 2011 से लेकर साल 2020 तक के पिछले एक दशक की चुनिंदा क्रिकेट खिलाड़ियों को चुनकर पिछले एक दशक की सबसे खास वनडे टीम का ऐलान किया है, जिसमें टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को वनडे टीम का कप्तान घोषित किया गया है, जबकि उसके अलावा अन्य दो भारतीय खिलाड़ियों को भी शामिल किया गया है। बांग्लादेश के साकिब अल हसन और इंग्लैंड के बेन स्टोक्स दो ऑलराउंडर इस टीम में हैं। दक्षिण अफ्रीका के इमरान ताहिर टीम के दूसरे स्पिनर हैं। दक्षिण अफ्रीका से अब्राहम डिविलियर्स को भी टीम में जगह मिली है। न्यूजीलैंड से बाएं हाथ के तेज गेंदबाज ट्रेंट बाउल्ट को भी टीम में शामिल किया गया है। 2030 तक भारत बनेगा दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। जी हां, आपको बता दें कि दुनिया में फैले कोरोना वायरस के बीच एक अच्छी खबर आई है। साल 2025 तक भारत एक बार फिर दुनिया की पांचवें सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में शामिल हो जाएगा और ब्रिटेन छठे नंबर पर पहुंच जाएगा। रिपोर्ट का अनुमान है कि इंडियन इकोनॉमी तेजी से रिकवर करेगी। इसके अलावा साल 2030 तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में से एक होगा। आपको बता दें कि मौजूदा समय में भारत दुनिया की छठी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। ब्रिटेन के प्रमुख centre for economics and business research ने शनिवार को प्रकाशित एक सालाना रिपोर्ट में बताया है, कोरोना महामारी की वजह से देश की अर्थव्यवस्था को गहरा झटका लगा है, लेकिन सभी देश धीरे-धीरे करके रिकवर कर रहे हैं। साल 2019 में इंडिया ने ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया था, लेकिन महामारी की वजह से एक बार फिर ब्रिटेन इंडिया को पछाड़कर आगे निकल गया है।
28 दिसंबर से बदल जाएंगे दिल्ली मेट्रो की परिचालन का यह तरीका, PM Modi देंगे नई सौगात। जी हां, आपको बता दें कि PM Modi 28 दिसंबर को दिल्ली मेट्रो की मेजेंटा लाइन पर भारत के पहले चालक रहित मेट्रो ट्रेन की शुरुआत करेंगे। सोमवार सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पीएम दिल्ली मेट्रो की मेजेंटा लाइन जनकपुरी पश्चिम से बोटेनिकल पर भारत के पहले चालक रहित ट्रेन परिचालन का उद्घाटन करेंगे। PM Modi इसके साथ एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड सेवाओं का भी शुभारंभ करेंगे। दिल्ली मेट्रो में सोमवार से एक नए दौर की शुरुआत होगी। इससे आम लोगों को सुखद परिवहन के साथ अनुकूल यातायात का लाभ मिलेगा। दिल्ली मेट्रो में एक नई दौर की शुरुआत हो जाएगी। दिल्ली मेट्रो का कहना है कि चालक रहित ट्रेन पूरी तरह से स्वचालित होगी। पिछले 24 घंटों में 18,732 नए मामले, 1 जुलाई के बाद एक दिन में कोविड 19 के सबसे केस कम। जी हां, आपको बता दें कि देश भर में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 18,732 नए केस सामने आए हैं, जो 1 जुलाई के बाद एक दिन में कोविड 19 के सबसे कम मामले हैं। इसके साथ ही देश में कोरोना वायरस संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर एक करोड़ एक लाख सतासी हजार आठ सौ पचास हो गई है। हालांकि पिछले 24 घंटों में देश भर में दो सौ उनासी मरीजों की कोविड 19 की वजह से मौत भी हुई है। देश भर में अब तक कुल एक लाख सैंतालीस हजार छह सौ बाईस लोगों की मौत कोरोना संक्रमण की वजह से हो चुकी है। 1 जुलाई को अठारह हजार छह सौ तिरपन नए मामले सामने आए थे। देश में कोरोना संक्रमण की रिकवरी दर अब तक सबसे ज़्यादा पंचानवे दशमलव आठ एक फीसदी रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ ही एक्टिव मरीज अब तक सबसे कम दो दशमलव सात तीन फीसदी रिकॉर्ड किए गए हैं।